नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में आपके शिक्षक भर्ती का महत्वपूर्ण बाल विकास शिक्षण शास्त्र के टॉप थर्टी क्वेश्चन रहने वाले हैं। सभी प्रश्न आपके सिलेबस पर रहेंगे, आपके एग्जाम पर पैटर्न पर रहने वाले हैं और आपके एग्जाम में सभी आपके संभावित प्रश्न हैं या शिक्षक भर्ती में पूछे गए प्रश्नों का संग्रह किया गया है। दोस्तों इसके पिछले क्लासेस देखना चाहते हैं, आई बटन पर लिंक आएगा, आप लोग देख सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। और कल हमने आपको नाइनटी, आपको पता है फाइव हंड्रेड एम सी क्यूज हम लेकर चल रहे हैं आपके ग्रेड थ्री के लिए, वर्ग तीन के लिए पाँच सौ क्वेश्चन बाल विकास के करवाने वाले हैं। तो आपका यह है, कल हमने क्वेश्चन किया था लास्ट कि बाल्यावस्था को अनोखा काल बताने वाले विद्वान कौन से हैं। तो बाल्यावस्था को अनोखा काल बताने वाले जो महान विद्वान आपके कार्ल और ब्रूस हैं, ठीक है। और अगला प्रश्न क्या था, चलिए शुरू करते हैं तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह। महारथी प्रश्न है, महारथ प्रश्न है ये सिलेक्शन की दृष्टि से। सभी शिक्षक बंधुओं का वेलकम, अभिनंदन है शिक्षक भर्ती के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर, jaiswal coaching center पर। प्रश्न यह है दोस्तों, नैतिक तर्कना के किस स्तर पर नैतिक नियमों का निर्माण दूसरों व पालन बालकों द्वारा किया जाता है? नैतिक तर्कना के किस स्तर पर नैतिक नियमों का निर्माण दूसरों द्वारा व पालन बालकों द्वारा किया जाता है? राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आप लोगों का होगा, ठीक है, तो राइट आंसर आपको हो जाएगा प्राप्त रूढ़गत नैतिकता स्तर पर, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। किशोरावस्था के आकस्मिक परिवर्तन सिद्धांत के विरोध में कौन है? यानी किशोरावस्था की जो आकस्मिक परिवर्तन होता है किशोरावस्था में, ये सिद्धांत के विरोध में कौन से वैज्ञानिक है? तो किशोरावस्था के आकस्मिक परिवर्तन के सिद्धांत में जो विरोध में वैज्ञानिक है आपके, वह आपके वैज्ञानिक हैं थॉर्नडाइक। जी हाँ दोस्तों, किशोरावस्था के आकस्मिक परिवर्तन के सिद्धांत के विरोध में आपके थॉर्नडाइक यहाँ पर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों सभी प्रश्न सिलेक्शन की दृष्टि से संभावित प्रश्न है, एग्जाम में आए हुए प्रश्न है, पूछे जा सकते हैं। साधनात्मक सापेक्षतावादी उन्मुखता विकसित होती है। जो आपकी साधनात्मक सापेक्षतावादी उन्मुखता विकसित होती है पूर्व लौकिक स्तर पर, बच्चों के लौकिक स्तर पर, पश्च लौकिक स्तर पर या उक्त में से कोई नहीं। तो साधनात्मक सापेक्षतावादी उन्मुखता विकसित होती है किस पर होती है? तो आपके पूर्व लौकिक स्तर पर विकसित होती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। चिन्हों व संकेतों द्वारा संज्ञान का विकास ब्रूनर की संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत की किस अवस्था में होता है? तो चिन्हों व संकेतों द्वारा संज्ञान का विकास ब्रूनर की संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत की किस अवस्था? तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? प्रतीकात्मक हो जाएगा। राइट ऑप्शन आपका थर्ड हो जाएगा। अगला प्रश्न देख रहे हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर क्या दिया है?
एक छोटा बालक प्रथम बार अनार खाकर उसके बारे में अपनी एक निश्चित धारणा विकसित कर लेता है, तो ब्रूनर के अनुसार यह अवस्था क्या होगी? दोस्तों कोई बालक है, प्रथम बार वह अनार खाकर उसके बारे में अपनी एक निश्चित धारणा विकसित कर लेता है, यानी कि अनार कैसा है, खट्टा है, मीठा है, कैसा होता है। तो ब्रूनर के अनुसार यह अवस्था कौन सी होती है जिसमें बालक जो है कोई चीज़, मतलब अनार एक फल का नाम यहाँ पे दे दिया गया कि वह खाकर उसके बारे में अपनी एक निश्चित धारणा विकसित कर लेता है। तो यह जो धारणा विकसित कर लेता है ब्रूनर की, यह किस अवस्था में होगा बालक? ठीक है, एनेक्टिव अवस्था, आइकोनिक, सिंबॉलिक या कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन होगा आपका एनेक्टिव कहलाएगा। कौन सी अवस्था कहलाएगी? एनेक्टिव अवस्था कहलाएगी। अगला प्रश्न देख ले रहे हैं सभी दोस्तों, नए पैटर्न पर प्रश्न है तो सभी संभावित प्रश्न है और एग्जाम की दृष्टि से, सिलेक्शन की दृष्टि से सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। गौण स्कीमेटा वृत्ति स्कीमेटा के विकास की अवस्था है। जो गौण स्कीमेटा या वृत्ति स्कीमेटा विकास की अवस्था कौन सी होती है? तो ये सभी लोग जानते होंगे लगभग संवेदी प्रेरक अवस्था होती है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। उम्मीद है आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दिया होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। जन्म के समय शिशु ना तो सामाजिक प्राणी होता है और ना ही असामाजिक प्राणी होता है। कथन यह है दोस्तों, इंटरेस्टेड क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ, शायद आपको पता भी होगा राइट ऑप्शन क्या होने वाला है। तो मैंने बताया था व्यक्ति यहाँ पे सामाजिक और असामाजिक दो प्राणियों की बात की गई है, तो दो प्राणियों में दो बार अगर के एंड के आता है यानी क्रो एंड क्रो आता है तो ये कथन आपके क्रो एंड को हो जाएगा, क्योंकि सामाजिक और असामाजिक दो प्राणियों की बात की जा रही है। एक लॉजिक पॉइंट यहाँ पर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। कोल व ब्रूस ने बाल्यावस्था को अनोखा काल कहा है, किंतु किस का, किस विकास के संदर्भ में कहा है? तो कोल व ब्रूस ने बाल्यावस्था को अनोखा काल कहा है। देखिए बाल्यावस्था को अनोखा काल कहने वाले कौन हैं? तो कोल व ब्रूस हैं। किंतु किस संदर्भ में, किस विकास के संदर्भ में इन्होंने कह दिया कि बाल्यावस्था का अनोखा काल होता है? तो किस संदर्भ में इन्होंने कहा था? यह संवेगात्मक के संदर्भ में कहा था। अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न अगला यह है कि अधिकार के संवेग के साथ जुड़ी हुई मूल प्रवृत्ति होती है। दोस्तों अधिकार के संवेग के साथ जुड़ी हुई मूल प्रवृत्ति होती है, वह कौन सी होती है? करुणा, संग्रह, युयुत्सा या ज्ञान। तो अधिकार के संवेग के साथ जुड़ी हुई जो मूल प्रवृत्ति होती है वह आपका संग्रह होता है। राइट ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। हंड्रेड नंबर प्रश्न है यहाँ पे, वृद्धि और विकास का अभी चैप्टर चल रहा था आप लोगों का। शारीरिक, मानसिक एवं व्यक्तित्व विकासों की मूल आधारशिला किस काल में रखी जाती है? शारीरिक, मानसिक एवं व्यक्तित्व विकासों की मूल आधारशिला जो आपकी किस काल में रखी जाती है? तो वह आपका काल होगा बाल्यावस्था के काल में। शारीरिक, मानसिक और व्यक्तित्व विकासों को मूल जो आधारशिला कहते हैं ना, न्यू अगर घर बनाना तो न्यू आधारशिला वो होती है, न्यू मजबूत होना चाहिए। तो शारीरिक, मानसिक और व्यक्तित्व इन तीजों इन तीजों जो तीनों ये शारीरिक पर, शारीरिक तौर पर, मानसिक तौर पर और व्यक्तित्व के तौर पर, इन तीनों का विकासों की जो मूल आधारशिला नींव रखी जाती है वह आपके बाल्यावस्था में ही रखी जाती है। सभी मित्रों का स्वागत अभिनंदन है। अब बात करेंगे आपका अभी तक आपका अभिवृद्धि वाला चैप्टर चल रहा था, ठीक है, विकास और अभिवृद्धि के बारे में। अब आपका चैप्टर चलेगा अधिगम के बारे में चलेगा। अधिगम के बारे में सभी महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे क्योंकि यहाँ पे सभी आपके सिलेबस के आधार पर प्रश्न करा रहे हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। परिपक्वता इत्यादि से व्यवहार में उत्पन्न परिवर्तन को भी अधिगम कहा जाता है। यानी परिपक्वता इत्यादि से व्यवहार में जो उत्पन्न परिवर्तन होता है उसको ही अधिगम कहा जाता है। कहा जाता है हाँ, नहीं, कभी कभी, निश्चित। क्या होना राइट ऑप्शन क्या होगा? और ये आपके परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, यानी शिक्षक भर्ती में पूछा गया प्रश्न है, तो यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि परिपक्वता इत्यादि से व्यवहार में उत्पन्न परिवर्तन को अधिगम कहा जाता है, ये बिल्कुल सर्वथा गलत है, तो नहीं कहा जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अधिगम का तात्पर्य और विशेषता है सही कूट का चयन करना। अधिगम का तात्पर्य और विशेषता के बारे में आपका यहाँ पे कथन दिया गया है, इस कथन को देखेंगे क्या है, और फिर नीचे कूट भाषा दिया गया है, कूट भाषा को हम बताएंगे कौन सा सही होने वाला है। ठीक है, आइए देख लेते हैं। व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन, जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया, उचित विकास का सदैव सकारात्मक सहयोगी पर्याय, समायोजन में सहायक, ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है, अब क्या पूछा गया, अधिगम का तात्पर्य और विशेषता है। देखिए अधिगम का तात्पर्य और विशेषता यह कि व्यवहार के व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन होता है, जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, और समायोजन में सहायक होता है, तो ए बी डी आपका सही है। उचित विकास का सदैव सकारात्मक सहयोगी ये आपका नहीं है, तो ए बी डी ऑप्शन सही होगा। आपके अधिगम का तात्पर्य और विशेषता में सही कूट का चयन कौन सा है आपका, ए सही है, बी सही है और डी सही है। तो देखें ए बी डी आपका सेकंड ऑप्शन में दिया तो सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या प्रश्न दिया है। निम्न में से कौन सा उदाहरण जो है अधिगम को प्रदर्शित करता है, ऐसा कौन सा उदाहरण जो आपको अधिगम को प्रदर्शित करता हो। तो दोस्तों हाथ जोड़कर अध्यापक का अभिवादन करना ये आपके अधिगम को प्रदर्शित करता है, तो पहला ही ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अदर ऑप्शन क्या दिए, स्वादिष्ट भोजन देखकर मुंह में ला ये तो हो नहीं सकता, चढ़ना बांगना फेंकना ये हो नहीं सकता, तो इन सभी वाला तो हो ही नहीं सकता जब दो ऑप्शन नहीं है। तो हाथ जोड़कर अध्यापक का अभिवादन करना क्या है, अधिगम को प्रदर्शित करता है, यह आपका उदाहरण। अगला प्रश्न देख लेते हैं। क्रो एवं क्रो के अनुसार सीखना ज्ञान आदतों का किसका अर्जन है दोस्तों? क्रो एवं क्रो के अनुसार जो है सीखना ज्ञान आदतों व किसका अर्जन है। देखिए परिभाषा में भी विकल्प, ठीक है, तो यहाँ पर आपका विकल्प के माध्यम से भी आपके रिक्त स्थान भी परिभाषाएं, स्टेटमेंट, कथन भी आपको रिक्त स्थान पर आ सकता है। तो क्रो एवं क्रो के अनुसार सीखना ज्ञान आदतों व किसका अर्जन कहलाएगा? तो यह आपके अभिवृत्तियों का अर्जन कहलाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। सभी मित्र, उम्मीद है अभी तक आपने jaiswal coaching center को, शिक्षक भर्ती के चैनल को जरूर ज्वाइन कर लिया होगा, सदस्यता हासिल कर ली होगी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्न में से कौन सी विशेषता परिपक्वता को अधिगम से अलग करती है? दोस्तों इनमें से कौन सी ऐसी विशेषता है जो परिपक्वता को अधिगम से अलग करती है? यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, यह एक अभ्यास पर निर्भर करती है, यह प्रेरकों पर निर्भर करती है, यह जीवन पर्यंत चलने वाली है। तो एक ऐसी विशेषता जो परिपक्वता को अधिगम से अलग करती है वह आपकी हो जाएगी यह जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। यह विशेषता जो है परिपक्वता से, परिपक्वता को अधिगम से अलग कर देती है, जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया। अगला प्रश्न देख लेते हैं। नवीन ज्ञान और नवीन अनुक्रियाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया ही अधिगम है, यह परिभाषा देने वाले कौन हैं? दोस्तों नवीन ज्ञान नवीन अनुक्रियाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया ही अधिगम है, यह परिभाषा या स्टेटमेंट देने वाले आपके कौन है दोस्तों? क्या वह वुडवर्थ हैं, वुडरो, गिलफोर्ड, पावलोव? तो राइट ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? राइट ऑप्शन होगा वुडवर्थ हैं। वुडवर्थ ने कहा है कि नवीन ज्ञान और नवीन अनुक्रियाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया ही अधिगम कहलाती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक कौन होता है? तो अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत जो कारक होता है वह आपका होता है परिपक्वता एवं आयु। क्या व्यक्तिगत कारक पूछा गया तो व्यक्तिगत कारक उसकी परिपक्वता होगी और उसकी वह आयु हो जाएगी। तो फोर्थ ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है? अधिगम प्रक्रिया में प्रमुख विशेषता है। जो आपके अधिगम की प्रक्रिया है उसमें प्रमुख विशेषता होती है किसी कार्य को सीखना, आदत निर्माण, अभिवृत्ति का अर्जन, व्यवहार में परिवर्तन। तो अधिगम की प्रक्रिया में प्रमुख विशेषता जो होती है वह आपका हो जाएगा व्यवहार में परिवर्तन हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, ऐसा प्रश्न एक जरूर आता है। एक क्रिकेट खिलाड़ी अपनी गेंदबाजी के कौशल को विकसित कर लेता है पर यह उसके बल्लेबाजी कौशल को प्रभावित नहीं करता, इसे क्या कहेंगे? दोस्तों कोई भी क्रिकेट खिलाड़ी है वह गेंद गेंदबाजी कौशल को विकसित कर लेता है तो वह गेंदबाज कहलाएगा। तो गेंदबाज वह जब कहलाएगा तो उसके बल्लेबाजी कौशल को प्रभावित नहीं करता है। बल्लेबाजी क्यों करेगा? क्योंकि वह गेंदबाजी के लिए कर रहा है, ठीक है। तो ये आपको क्या करेगा, यानी किसी कार्य को हम उसमें ए, किसी कौशल को हम विकसित करते हैं और दूसरा जो हमारा कौशल है उसको प्रभावित ना हो तो उसे क्या कहेंगे, वह करना क्या कहलाएगा। जैसे यहाँ पर है कोई क्रिकेट का खिलाड़ी है, मान लीजिए यहाँ पे बॉलिंग पे हार्दिक पांड्या ले सकते हैं, इस समय ऑलराउंडर हैं, तो हार्दिक पांड्या को ले लें, जडेजा को ले लें, आपको जड्डू भाई को ले लें, ठीक है। तो आपके हार्दिक पांड्या को ले रहे हैं तो गेंदबाजी का अगर वह कौशल विकसित कर लेता है तो उसके बल्लेबाजी कौशल को प्रभावित नहीं करता है, यह कौन सा कहलाएगा? तो यह जो कहलाएगा राइट ऑप्शन होने वाला है शून्य प्रशिक्षण अंतरण कहलाएगा। शून्य प्रशिक्षण अंतरण यानी कि आपके परीक्षण में जो पहला परीक्षण जो होता बल्लेबाजी वह आपका अंतर नहीं आएगा। तो शून्य क्या है? प्रशिक्षण अंतरण कहला जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। कोई भी चीज़ दोस्तों आपको प्रभावी ना करे, जो पुराना है वो आपका बना रहे और एक नया सीख लें तो आपको क्या कहलाएगा, सभी लोग समझ गए होंगे। और जितने मेरे भाई सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि यहाँ पर जो क्लासेज होती हैं शिक्षक भर्ती से संबंधित होती हैं और सिलेक्शन वाली क्लासेज होती हैं, आपके एग्जाम पैटर्न पर क्लासेज होती हैं। तो सभी मित्रों को जय हिंद दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न होने वाला है। और सभी मेरे भाभी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, मेरा परिवार है दोस्तों, सब आप लोग हैं, सब आप लोगों का परिवार है, टीचर्स फैमिली है। लाइक शेयर करते रहें दोस्तों। अगला प्रश्न आ चुका है, नियम व्यवहार द्वारा व्यवहार में परिवर्तन को अधिगम कहा जाता है। जो नियम व्यवहार द्वारा व्यवहार में परिवर्तन को अधिगम कहा जाता है, जैसे मद्यपान करके व्यक्ति का उत्साहित व्यवहार करना अधिगम है। क्या होगा? नियम एवं उदाहरण दोनों सही हैं, नियम व उदाहरण दोनों सही नहीं है, या उदाहरण सही है जबकि नियम सही नहीं है, उदाहरण सही है नहीं जबकि नियम है। क्या होने वाला है दोस्तों? <clears throat> नियम और व्यवहार द्वारा व्यवहार में परिवर्तन को अधिगम कहा जाता है। एक यहाँ पे उदाहरण दिया गया है और इस उदाहरण को बताना अब क्या है दोस्तों। मैं बताना चाहता हूँ जो उदाहरण दिया है उदाहरण सही नहीं है जबकि नियम सही है। नियम जो दिया है कि नियम क्या है यहाँ पे दिया गया है, व्यवहार द्वारा व्यवहार में परिवर्तन को अधिगम कहा जाता है। बिल्कुल सही बात, नियम सही है, लेकिन यहाँ पे उदाहरण जो दिया गया है उदाहरण आपका गलत दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या सा ऑप्शन हो जाएगा आपका फोर्थ ऑप्शन, उदाहरण सही नहीं है जबकि आपका नियम सही है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न यह है कि जब पूर्व का अधिगम नई स्थितियों में सीखने पर किसी भी प्रकार में कोई प्रभाव नहीं डालता है तो क्या कहलाएगा? दोस्तों जब पूर्व का अधिगम जो हमें पहले सीखा हुआ हो नई स्थितियों में सीखने पर किसी भी प्रकार से कोई प्रभाव नहीं डालता है तो क्या कहलाएगा? दोस्तों जो हमने पहले सीखा है और जो हमारी आज की नई स्थिति है किसी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं डालता, आपका पुराना ज्ञान यहाँ पे, पुराना अधिगम, पुराना ज्ञान यहाँ पे आपको कोई प्रभाव नहीं डाल रहा नई स्थिति में, तो वह क्या कहलाएगा? तो वह कहलाएगा अधिगम का शून्य स्थानांतरण। यानी कि जो पूर्व का अधिगम है वह यहाँ पे स्थानांतरण इसका शून्य हो रहा है, इसका काम इसका प्रभाव नहीं हो रहा, तो अधिगम का आपका शून्य स्थानांतरण कहला जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहें दोस्तों। अगला प्रश्न है, अधिगम होता है, अधिगम कैसा होता है? उद्देश्यपूर्ण एवं लक्ष्य निर्देशित होता है, सार्वभौमिक होता है, वातावरण की उपज होती है, या ये सभी होंगे। तो अधिगम कैसा होता है? तो अधिगम आपका उद्देश्यपूर्ण लक्ष्य निर्देशित होता है, सार्वभौमिक भी होता है, वातावरण की उपज में भी होता है, तो उपरोक्त सभी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं।
शिक्षा मनोविज्ञान में सीखना लक्ष्य तक पहुंचने के उपायों को निश्चित करना है, यह अधिगम की श्रेणी को प्रदर्शित करता है। दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान में सीखना लक्ष्य तक पहुंचने के उपायों को निश्चित करता है, यह अधिगम की किस श्रेणी को प्रदर्शित करता है? तो यह अधिगम को अधिगम की प्रक्रिया को प्रदर्शित करता है। अधिगम की प्रक्रिया है क्योंकि मनोविज्ञान में सीखना लक्ष्य तक पहुंचने के उपायों के निश्चित करना है। ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा? एक अधिगम की प्रक्रिया कहला जाएगी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या प्रश्न दिया है यहाँ पर। सीखना सार्वभौमिक प्रक्रिया है से अर्थ है कि सीखना सभी में होता है, बालकों में होता है, जानवरों में होता है, विद्यालयों में होता है या प्राणियों में होता है। ठीक है, बालक जानवर तो प्राणियों में आ जाएंगे, तो क्या सही होने वाला है? क्या ऑप्शन सही होने वाला है? सीखना सार्वभौमिक प्रक्रिया है से अर्थ क्या होता है कि सीखना सभी किसमें होता है? तो सीखना सभी प्राणियों में होता है, क्योंकि बालक जानवर विद्यालय सभी प्राणी में आ जाएंगे। ठीक है, विद्यालय प्राणी नहीं है, लेकिन विद्यालय में जो जाते हैं, विद्यालय किसके लिए है? प्राणियों के लिए है, बालक बालिकाओं शिक्षक के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर प्राणी ही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अधिगम प्रतिफल का तात्पर्य क्या होता है? अधिगम प्रतिफल का तात्पर्य क्या होता है दोस्तों पता है? कमेंट जरूर करें, अपना यहाँ पे एक सील ठप्पा लगा दें, जी सर हमें भी आता है, हमें भी ये प्रश्न आते हैं, तीस में से हम इतना कर सकते हैं, जरूर कीजिए दोस्तों, जरूर कीजिए। मैं कहता हूँ आउट ऑफ थर्टी में थर्टी कीजिए, क्योंकि सिलेक्शन पाना है, अगले साल एक सरकारी सीट पाना है और इसके लिए आप लोगों को करना होगा। अधिगम प्रतिफल का तात्पर्य क्या हो जाएगा? तो अधिगम प्रतिफल का तात्पर्य यह होता है कि बालक के व्यवहार में होने वाला परिवर्तन ही अधिगम के प्रतिफल का तात्पर्य हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका स्क्रीन पर आ चुका है और अगला प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न यह पूछा गया है, अपनी प्रेमिका की रुचियों व अभिवृत्तियों के बारे में सचेत रहना किस प्रकार का अधिगम है? तो अपनी प्रेमिका की रुचियों व अभिवृत्तियों के बारे में सचेत रहना किस प्रकार का अधिगम कहलाएगा दोस्तों? तो यह आपका संज्ञानात्मक अधिगम कहलाएगा। बेस्ट बेस्ट क्वेश्चन है, सिलेक्शन की दृष्टि से, संभावित की दृष्टि से सभी नए पैटर्न पर प्रश्न बनाए गए हैं, यह आपके सिलेक्शन के लिए है दोस्तों, तो आपका संज्ञानात्मक अधिगम कहला जाएगा। और अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि व्यवहार का करना पक्ष का कौन सा कहलाएगा? तो व्यवहार का करना यह कौन सा पक्ष है? तो व्यवहार का करना यह पक्ष हो जाएगा आपके अधिगम का गतिक और क्रियात्मक क्षेत्र कहला जाएगा। अगला प्रश्न क्या है? इंटरेस्टेड प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। पांचवी कक्षा का बालक साइकिल चलाना सीख रहा है, यह किस प्रकार का अधिगम होगा? दोस्तों बालक पांचवी कक्षा का है और वह साइकिल चलाना सीख रहा है, तो यह किस प्रकार का अधिगम कहलाएगा? तो पांचवी कक्षा के लिए बालक का यह जो अधिगम होगा यह करना आपका मनोगत्यात्मक अधिगम कहला जाएगा। अगला प्रश्न क्या है? जेपी गिलफोर्ड के अनुसार अधिगम है। जेपी गिलफोर्ड के अनुसार अधिगम क्या है दोस्तों? तो जेपी गिलफोर्ड के अनुसार जो अधिगम है वह आपका व्यवहार में परिवर्तन होगा। अगला प्रश्न है, आप लोगों को पता है, आपके सभी लोग समझ रहे होंगे, मध्य प्रदेश MP टीटी और ग्रेड थ्री में जो आपके पावलोव थॉर्नडाइक से संबंधित प्रश्न आते हैं, एक दो प्रश्न आपके हाई लेवल के भी आते हैं, क्योंकि वहाँ पे सिलेक्शन नहीं, टॉप रैंक हासिल करने वाले सभी उन प्रश्नों को अटेंड करते हैं। अगला प्रश्न क्या है, पूर्व निर्मित व्यवहार में अनुभव द्वारा परिवर्तन ही अधिगम है, ये परिभाषा किसने कहा, ये कहने वाले आपके स्टेटमेंट कौन है दोस्तों? तो पूर्व निर्मित व्यवहार में अनुभव द्वारा परिवर्तन ही अधिगम है, ये कहने वाले महान वैज्ञानिक आपके कॉल्विन हो जाएंगे। सेकंड ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। दोस्तों ये रहे आपके टॉप थर्टी क्वेश्चन, आप लोगों को कैसे लगे हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं और ऐसे ही क्लासेस देखने के लिए हमें कमेंट बॉक्स में फीडबैक देते रहें। मेरे सभी सब्सक्राइबर भाई बहन, सभी सब्सक्राइबर भाभी, अध्यापक अध्यापिकाओं का नमन है, धन्यवाद है तहे दिल से। और जितने भी भाई बहन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, क्योंकि आपको सिलेक्शन पाना है। यहाँ पे जो प्रश्न क्लासेज होंगी आपकी एग्जाम पैटर्न पर होंगी सभी, क्योंकि शिक्षक भर्ती का चैनल है। प्लेलिस्ट चेक करके जाइए, सभी क्लासेज मिल जाएंगी आपको, विथ नोट्स मिलेगा। टेलीग्राम में जरूर सर्च करें Jaiswal Coaching Center. धन्यवाद सभी का, जय हिंद दोस्तों।